नाबालिगों के हाथों में अब वो चाकू आ गया है जो कि प्रतिबंधित होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के नोटिफिकेशन के मुताबिक, लेकिन वो चाकू धड़ल्ले से ई-कॉमर्स साइट्स पर मिल रहे हैं। आखिर क्या है पूरा मामला और किस तरह से सराय रोहिला के केस में ये पूरा मामला सामने आया और जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड को नोटिस करना पड़ा, इस पूरे मसले में बातचीत करेंगे जुवेनाइल्स के मामलों को देखने वाले आशीष कुमार जी के साथ। आपका बहुत बहुत स्वागत है आशीष जी। सबसे पहले तो ये केस बताइए कि आखिरकार ये कहाँ से निकला आ, मामला कि आखिर ये जो चाकू हैं और प्रतिबंधित होने चाहिए लेकिन अभी भी बिक रहे हैं।
देखिए, मैं ज़्यादातर जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में केसेस देखता हूँ और बच्चों को को ही रिप्रेजेंट करता हूँ। तो मैंने कई एक केसेस में देखा कि ये एक ट्रेंड चल रहा है कि बच्चे ई-कॉमर्स वेबसाइट से चाकू खरीदते हैं और ये वो चाकू हैं जो कि ministry of home affairs government of India ने उनतीस अक्टूबर 1980 को ही प्रतिबंधित कर दिए थे और गैजेट नोटिफिकेशन में पब्लिश करके वो उनको आर्म्स एक्ट के प्रोहिबिटेड श्रेणी में ले आए थे। तो इस तरह के बटनदार चाकू या फिर स्प्रिंग एक्चुएटेड चाकू जो हैं या फिर जिनके फल की लंबाई सात दशमलव छः दो सेंटीमीटर या चौड़ाई जो है वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के आसपास, उनसे ज़्यादा अगर होती है तो वो प्रोहिबिटेड कैटेगरी में आते हैं, उनको रेगुलेट करना होगा किसी भी तरह से, नहीं तो इनका खुला एक्सेस है सबको। और ये ना केवल नाबालिगों की बात है, ये बड़े भी हैं, उनका उनके लिए भी बहुत आसान हो गया है। पहले दिल्ली में इस तरह की चीज़ें मिलना मुश्किल होती थी। मैं यहाँ गत तेरह वर्षों से लगभग प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तो मैंने देखा है ये ट्रेंड कि पहले जो केसों में के फैक्ट्स आते थे तो उसमें मेरठ या फिर और किसी दूसरे स्टेट में जाके वहाँ पर अगर अवेलेबल है तो वहाँ से लोग लाते थे। लेकिन
जाहिर तौर पर अब बहुत आसान हो गया है। तो अमूमन जो आपका केस है वो क्या है और किस तरह से जेजेबी ने उसमें नोटिस किया?
देखिए, मैं मैं तो गया था बेल को अपोज करने के लिए, उसमें मैं विक्टिम की तरफ से था और वहाँ मैंने इन इन फैक्ट्स को रखा कि कैसे ये गरारीदार चाकू जो है, जो कि उल्टे धार वाले होते हैं, जिससे कि ज़्यादा फैटल इंजरीज हो कॉज की जा सकती हैं। आम सब्जी काटने वाले चाकू और गरारीदार चाकू के कॉज किए हुए इंजरी में बहुत अंतर होता है और उसमें बहुत फैटल इंजरीज हो सकती हैं। तो वैसे ही चीज़ें जब मैंने देखा कि हर केस में ऐसा आ रहा है, तो हमने बोर्ड को वहीं पर आर्गुमेंट के दौरान ही हमने बोर्ड को शो किया कि आप देखें, ये वेबसाइट देखें, ये वेबसाइट देखें और देखिए कितनी आसानी से अवेलेबल है। एक से दो दिन में, वो भी पाँच सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक में, इतने कम खर्चे में आप एक दिन में मंगवा लेते हो। और ये वेपन ऑफ ऑफेंस है और जिनको कि सेल्फ डिफेंस या फिर दूसरे किसी कैटेगरी के नाम पर बेचा जाता है। और मुझे नहीं लगता कि कोई हमारे यहाँ एडवेंचरर्स के इतना बड़ा, इतना इतना बड़ा तबका होगा जो कि इतनी ज़्यादा इनकी मार्केट है और आपको इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इवन आप इनको कंसील करके कैसे ले जा सकते हैं, कैसे स्मार्टली इसको कैरी कर सकते हैं, उन सब चीज़ों के लिए पाउचेज और बेल्ट्स भी अवेलेबल हो रहे हैं। और ये सब कुछ ई-कॉमर्स वेबसाइट पे आप किसी के लिए भी अवेलेबल है और बहुत कम पैसों में अवेलेबल है। तो जिसको भी Crime करना है वो अगर उसको हथियार नहीं मिल रहा है तो वो तो आसानी से कभी भी ले सकता है, देर रात ऑर्डर कर सकता है, कहीं से भी कर सकता है और कहीं भी मंगवा सकता है।
तो अभी नोटिस कब हुआ और आने वाली हियरिंग कब है और इसमें क्या कुछ जवाब मिलने की उम्मीद की जा सकती है?
इसमें आने वाली हियरिंग 18 दिसंबर को है और उस दिन हम देखेंगे कि एमएचए क्या इस पर रिस्पॉन्ड करता है। अभी नोटिस पिछले हफ्ते इसमें इशू हुआ था और हम देखते हैं कि और भी इसमें आगे क्या डायरेक्शन ले आ सकते हैं, क्या कुछ रेगुलेशन बनाने की ज़रूरत है और कहीं पॉलिसी लेवल पर और कहीं बात की जा सकती है, कहीं और रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन दिया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें भी की जा सकती हैं, लेकिन ये आ, मेरे समझ में बहुत ही गंभीर मसला है कि इस तरह से किसी के भी हाथ में जो हथियार इतनी आसानी से पहुंच रहा है और जिससे कि इवन सिंगल और डबल ब्लो में आप डेथ कॉज कर सकते हो अगर वो वाइटल पार्ट पे हिट हो रहा है तो। तो इस तरह की चीज़ों पर लगाम कसना ज़रूरी है।
लगाम कसना जरूरी है और साथ ही साथ कुछ इसी तरह के जवाब मिलने की उम्मीद है। अब देखना ये होगा कि आगे क्या जवाब आता है, लेकिन ख़ास तौर पर यही है कि कम से कम भारत देश में नाबालिगों को माना जाता है, अगर वो कोई भी जुर्म करते हैं या अपराध करते हैं तो माना जाता है कि उन्हें सुधारा जाएगा, बजाय इसके कि पहले उन्हें पनिश किया जाए। लेकिन जिस तरह से ई-कॉमर्स साइट्स पर इस तरह के हथियार मिल रहे हैं जिनका इस्तेमाल किसी की जान लेने के लिए भी किया जा सकता है, वो अपने आप में बहुत चौंकाने वाला एक ट्रेंड है, जिसका खुलासा अभी आपने देखा कि जुवेनाइल के एक्सपर्ट, वो भी जाने माने आशीष कुमार ने साफ तौर पर कहा। मृदुल के साथ राम किंकर सिंह, आज तक।